Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। तो स्वागत है सभी लोगों का। तो देखो आज जो ये सेशन होने वाला है, ये सेशन होने वाला है chhattisgarh RAEO के ऊपर, ठीक है, जो अभी कुछ दिन पहले ही एग्ज़ाम हुआ था। तो इसका कंप्लीट पेपर एनालिसिस हम आपको कराएंगे इसमें विद सोल्यूशन, ठीक है, थोड़ा सा डिस्कस भी करेंगे इसमें जो भी क्वेश्चंस पूछे गए थे उनके राइट आंसर्स क्या हैं और ऑफिशियल आंसर की आपकी आ चुकी है उससे उसमें क्या दिया है, इन सारी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो फटाफट से आ जाओ सभी लोग, सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज के सेशन को। ओके हम्म ठीक है। और चलिए तो देखो पहला क्वेश्चन क्या दिया था, पहला क्वेश्चन दिया था major source of irrigation in Chhattisgarh. अब छत्तीसगढ़ में मेजर सोर्स क्या है इरिगेशन का। देखो जब भी किसी स्टेट का एग्जाम होता है, वैसे ऐसे हम बिहार आर Bihar BAO की बात करें, जब ये एग्ज़ाम होगा तो इसमें इस तरह के एग्ज़ाम में एक कॉमन क्वेश्चन हो जाता है। एक तो वहाँ की सॉइल, वहाँ का इरिगेशन सिस्टम, वहाँ का क्रॉपिंग पैटर्न, वहाँ पर सबसे ज़्यादा ग्रो की जाने वाली क्रॉप, इस तरह के जो क्वेश्चन हैं वो थोड़े से कॉमन हो जाते हैं। तो वैसे ही दिया है यहाँ पर जो छत्तीसगढ़ है यहाँ पर मेजर सोर्स क्या है इरिगेशन का। तो यहाँ पर जो मेजर सोर्स है वो क्या हो जाएगा, कैनाल। यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है इरिगेशन कैनाल से की जाती है, नहरों से की जाती है। हिंदी और इंग्लिश पेपर दोनों में था, दोनों लैंग्वेज में था, ठीक है। तो जो लोग हिंदी हिंदी समझते हैं हिंदी में देखेंगे, जो लोग इंग्लिश समझते हैं हिंदी नहीं समझ पाते हैं थोड़ी बहुत, कभी कभी क्या होता है कुछ स्टूडेंट की हिंदी वीक होती है जो साउथ साउथ साइड के हैं, ठीक है, उनको थोड़ा सा हिंदी समझने में प्रॉब्लम होती है, तो उनके लिए इंग्लिश, ठीक है। बाकी देखो ये सेशन जो है ये सभी लोग देख सकते हैं, जितने जितने लोग भी एग्रीकल्चर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं। इससे क्या है कि आपको आइडिया लगेगा कि भाई एग्जाम में क्वेश्चंस किस तरह पूछे जा सकते हैं एक पर्टिकुलर टॉपिक से, ठीक है। तो चलिए, तो इसका जो करेक्ट आंसर था वो क्या था, कैनाल था। Next one is Indian Institute of Agriculture Biotechnology. Indian Institute of Agriculture Biotechnology कहाँ पर स्थित है? तो पहला ऑप्शन दिया था राय, रायपुर, मेलगांव, ठीक है, मालेगांव जो रांची और न्यू दिल्ली, ठीक है, मालेगांव, रांची एंड न्यू दिल्ली यानी नई दिल्ली। तो इसका जो सही उत्तर था वो क्या है, रांची। तो ये कहाँ पर स्थित है, रांची में है, यानी कि इसे शॉर्ट में कहेंगे I I A B, I I A B. तो ये कहाँ पर स्थित है, आपका रांची में स्थित है। कहाँ पर है, रांची में। तो करेक्ट आंसर इसका रांची हो जाएगा। क्लियर है, ठीक है। हाँ इसके ऑफिशियल जो आपकी आंसर की है वो भी आ चुकी है, ठीक है, इसकी ऑफिशियल आंसर की भी आ चुकी है। अगर आप ऑफिशियल आंसर की देखना चाहते हो तो ऑफिशियल आंसर की भी देख सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, इसके बाद <coughs> अगला क्वेश्चन था ईयर 2023 is related to, जो वर्ष 2023 है वो किससे संबंधित है? तो पहला ऑप्शन दिया था international year of biodiversity, international year of forest and international year of millet, और फोर्थ ऑप्शन था international year of fibre crop. तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा? International year of millet. तो 2023 को अनाउंस किया गया है क्या? इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट, यानी अंतरराष्ट्रीय लघु खा लघु धान्य वर्ष, लघु धान्य वर्ष। तो इसका जो हिंदी में जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा? सी, और वो, वो उसमें ही दिया है। क्लियर। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन देखो दिया है क्या, rock phosphate is applied in which type of soil. इसमें आपको बताना है कि जो रॉक फास्फेट है ये किस सॉइल में अप्लाई की जाती है। तो इसमें देखो पहला ऑप्शन दिया था न्यूट्रल, दूसरा एल्कलाइन, एसिडिक और नन ऑफ the above, उदासीन, क्षारीय या अम्लीय या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है रॉक फास्फेट अप्लाई किया जाता है आपका एसिडिक सॉइल में, यानी अम्लीय मृदा में। जिस सॉइल का पीएच जो है लेस देन सेवन होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? अम्लीय मृदा कहते हैं। क्या कहते हैं? अम्लीय मृदा कहते हैं या एसिडिक सॉइल कहते हैं, ठीक है, या एसिडिक। बात समझ में आ रही है? तो ये याद रख लेंगे, रॉक फास्फेट क्या है, एक ऐसा फर्टिलाइजर है, न तो न तो ये वाटर में सॉल्युबल है और ना ही साइट्रिक एसिड में सॉल्युबल है। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है what is the full form of N I B S M. N I B S M का पूरा आ, नाम क्या है? तो क्या दिया, national institute of biotech biotic stress management. तो यही उसका इसका उत्तर सही हो जाएगा पहला। तो एन जो आपका एन आई बी एस एम का जो पूरा नाम है वो क्या है? National institute of biotic stress management. इसमें देखो सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, अल्टीमेटली हम थोड़ा सा कंक्लूजन बता देते हैं। इसमें जो सॉइल साइंस थी, सॉइल साइंस और एग्रोनॉमी, सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस हैं वो सॉइल साइंस और एग्रोनॉमी से हैं। सॉइल साइंस एंड एग्रोनॉमी से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं और कुछ जनरल भी इस तरह के इंस्टीट्यूट वगैरह, ईयर वगैरह दिए गए हैं, ठीक है। और जो सॉइल साइंस और एग्रोनॉमी के क्वेश्चंस हैं वो थोड़े से इजी इजी लेवल के हैं, सरल क्वेश्चंस हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। इसके बाद दिया था silver revolution is associated with, रजत क्रांति जो है वो किससे संबंधित है? तो एग और पोल्ट्री प्रोडक्शन से। किससे? एग और पोल्ट्री प्रोडक्शन। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एक सेकेंड, हाँ डी, ठीक, हाँ डी, ठीक है। चलिए हो जाएगा। बाकी इसमें फिश प्रोडक्शन नहीं होगा, जूट प्रोडक्शन नहीं होगा और ना ही होगा आपका food production. Next one is अगला क्वेश्चन है total oil seed production in India in 2020 से 21, 2020 और 21 में ऑयल सीड का प्रोडक्शन कितना हुआ था ये बताना है आपको। तो पहला ऑप्शन दिया है पैंतीस दशमलव नाइन फोर मिलियन टन, दूसरा thirty three point two one million ton और थर्ड ऑप्शन है thirty one point five two million ton या thirty one point four five million ton. तो इसका जो सही उत्तर है 2020 और 21 में जो ऑयल सीड का प्रोडक्शन हुआ था वो कितना हुआ था, पैंतीस दशमलव चौरानवे मिलियन टन। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, ए। सही उत्तर है क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। Is that clear? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दिया है command area development programme was initiated during during. तो देखो ये जो क्वेश्चन है वो ड्राई लैंड एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, डीएलए से रिलेटेड है। ड्राई लैंड एग्रीकल्चर का एक बेसिक क्वेश्चन दिया है क्या कि इसमें एक प्रोग्राम है कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम। जब आप history of dry land agriculture पढ़ोगे तो ये कमांड एरिया तो आपको पढ़ने को मिलेगा। ये प्रोग्राम जो है कब चलाया गया था तो बताइए। तो पहला ऑप्शन क्या था इसमें 1970, 1974, उन्नीस सौ उन्यासी और उन्नीस सौ नवासी। बोलिए सही उत्तर क्या था इसका, फटाफट से आंसर करो। तो इसका जो सही उत्तर था वो क्या है, 1974, 1974, ये 1974 जो है वो सही उत्तर है इसका। Is that clear? चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है Chhattisgarh, in Chhattisgarh which variety of rice has earned GI tag. बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा, इसका सही उत्तर क्या होगा? मतलब कि छत्तीसगढ़ में धान की किस किस्म ने जीआई टैग प्राप्त किया, ये बताना है। जीआई टैग किसको, जियो जीआई टैग का मतलब है जियोग्राफिकल इंडिकेशन, ठीक है। तो जीआई टैग जो है वो दो को मिला था, ए और बी, यानी कि ये जो आपका नगरी दिया है, नागरी, नागरी दुबराज, नागरी दुबराज और जीरा फूल, जीरा फूल सबसे पहले जीरा फूल को, इसके बाद ये जो वैरायटी है आपकी नागरी दुबराज, इनको जीआई टैग दिया गया है कहां पर, छत्तीसगढ़ में। Is that clear? हाँ। इसके बाद जीआई टैग घोषित किया गया। हाँ ये हो गया आपका, ये क्या हो गया, एक सेकंड, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन। <coughs> अगला क्वेश्चन दिया है downward movement of water through saturated soil is called. Saturated soil में वाटर का डाउनवर्ड मूवमेंट, नीचे की तरफ मूव करना क्या कहलाता है आपका, ये बताना है आपको। फटाफट से आंसर करो, क्या होगा, सीपेज होगा, परकुलेशन होगा, इन्फिल्ट्रेशन होगा या लीचिंग होगा। ठीक है, ऐसे हिंदी में कहेंगे सीपेज, परकुलेशन। देखो एज it is लिखा हुआ है, और जब भी हम पढ़ाते हैं तो आपको इसी तरह हम बताते हैं कि भाई ये जो ओरिजिनल वर्ड है इंग्लिश के, यही याद रखने हैं, क्योंकि हिंदी में ना बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है इस तरह के वर्ड में। जैसे लीचिंग, लीचिंग का बहुत अजीब सी मीनिंग होगी, ठीक है, है ना, निछालन जिसको कहते हैं, हिंदी में क्या कहते हैं, निछालन, अगर हम इनकी बात करें सीपेज की तो निस्यंदन, अंतःस्यंदन, इस तरह की तो हिंदी है इनकी, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाती है, तो इसीलिए एज it is आपको याद रखने हैं ये वाले, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, परकुलेशन। तो परकुलेशन जो है वो आपका सैचुरेटेड सॉइल में होता है। यहाँ पर अगर दिया जाता first entry of water into the soil, ये क्या हो जाता है, इसका सही उत्तर इन्फिल्ट्रेशन हो जाता है। क्या हो जाता है, infiltration. Is that clear? Infiltration जो है वो आपका होता है अनसैचुरेटेड सॉइल में। किसमें होता है, अनसैचुरेटेड सॉइल में ये मेनली होता है। समझ में आ रही बात? तो ये आप लोग कुछ वर्ड जैसे सॉइल वाटर, ये हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। सॉइल वाटर से रिलेटेड ये टर्म है, saturated, unsaturated and percolation, infiltration and seepage, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है इसमें क्या दिया है आपका, देखो crop grown to protect the main crop from vagaries of nature and also to render support the crop is called. तो इसमें आपको जो उत्तर है वो क्या हो जाएगा आपका कि मुख्य फसल को प्रकृति की अनिश्चितताओं से बचाने के लिए, फसल को सहायता प्रदान करने के लिए उगाई जाने वाली फसलें क्या कहलाती है, तो that is nurse crop. तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, नर्स क्रॉप। तो ऐसी क्रॉप जो है वो नर्स क्रॉप कहलाती हैं, ठीक है, जो सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं, नॉरिशमेंट प्रोवाइड करती हैं। बात सुन मारिए। नेक्स्ट वन is, अगला क्वेश्चन है, which of the following is the main objective of puddling in paddy. Puddling में, पैडी में जो पडलिंग है वो क्यों की जाती है, उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, create an impermeable layer in the soil. Soil के नीचे या सॉइल में इम्परमिएबल लेयर को क्रिएट करना, ठीक है, जिससे कि क्या हो कि वाटर का जो परकुलेशन है वो ना हो। हम पडलिंग करते इसलिए हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा सॉइल में वाटर रिटेन रहे, क्योंकि राइस की जो वाटर रिक्वायरमेंट है वो बहुत ज़्यादा होती है, तो हमें ऐसी ऐसी दशा जो है वो क्रिएट करनी पड़ती है जिससे कि सॉइल में ज़्यादा से ज़्यादा समय तक वाटर रिटेन रहे, ठीक है। और इसके अलावा और भी फायदे होते हैं, जैसे वीड कंट्रोल हो जाता है, वीड मिनिमाइज हो जाता है, है ना, और न्यूट्रिएंट की अवेलेबिलिटी बढ़ जाती है। Next one is which of the following is an example of perennial weed. बताना है आपको कि इसमें से कौन सा पेरिनियल वीड का एग्जाम्पल है। बोलो, बताओ, बताओ भाई। चलिए, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, साइप्रस रोटेंडस, मोथा। ये तो पता ही होगा, ये बेसिक है, ये तो पता ही होगा। मोथा, मोथा जो है वो पेरिनियल है, मोथा, ठीक है, मोथा साइप्रस रोटेंडस इसका साइंटिफिक नेम है। प्लीज ये बता दीजिए बीएओ की ब्लॉक एग्रीकल्चर ऑफिसर की नहीं, रसीले, अरे तुम्हारा नाम भी रसीले है। <laughs> यूपीए में टीए आती है, टीए कैन सुपरवाइजर है ना, एसटीए। चलिए, according to planning commission of India how many agroclimatic zone are present in India? तो ये पंद्रह है। कितने एग्रोक्लाइमेटिक जोन में बांटा गया है इंडिया को? आ, तो आप लोग क्या याद रखेंगे, पंद्रह, fifteen according to planning commission, ठीक है, जिसे कहते हैं भारत में योजना आयोग के अनुसार, ठीक है, भारत को कुल पंद्रह कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है। कितने? पंद्रह हो जाएगा इसका। <coughs> नेक्स्ट वन इज, ये भी थोड़ा सा इजी है, ये क्वेश्चन इजी है। क्या दिया है? Bulk density of a soil, normal soil. तो ये तो पता ही होगा आप लोगों को कि नॉर्मल सॉइल की जो बल्क डेंसिटी है, नॉर्मल सॉइल की जो बल्क डेंसिटी है वो कितनी होती है, वो 1.33 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर, ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये बल्क डेंसिटी जो है हो जाएगी। नेक्स्ट चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following is an is a parasitic weed on pearl millet? Pearl millet का पैरासिटिक वीड कौन सा है? तो that is Striga. क्या हो जाएगा? स्ट्राइगा। लोरेंथस जो है वो मैंगो का है, ओरोबेंकी जो है वो सोलेनेसियस क्रॉप का है, है ना, मस्टर्ड का जिसमें आता है आपका, ब्रेसिकेसी, ब्रेसिकेसी का भी है। कस्कुटा जो है वो आपका लूसन, बरसीम और इन सब क्रॉप का है। क्लियर? तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा? Striga. Next one is which of the following which is a cover crop. इसमें आप बताना है आपको कवर क्रॉप कौन सी है, इसमें आपको बताना है कवर क्रॉप कौन सी है। तो maize, red gram, cowpea, red gram या ऑल ऑफ the above. तो देखो जि, जिसका भी ये पेपर है उसने सही का उत्तर किया है काउपी। क्या हो जाएगा? काउपी जो है <coughs> मेज जो है वाइड स्पेसिंग क्रॉप है तो ये नहीं होगी, ये भी वाइड स्पेसिंग क्रॉप है तो ये भी नहीं होगी, तो ये ऑल ऑफ these वाला तो ऑप्शन बनता ही नहीं है। तो यहाँ पर जो है, हाँ रसीले बहुत ईजी है सर, ये तो सर सारे आपने पढ़ा रखे हैं। हाँ बिल्कुल ठीक है, ये तो हमने सारे बताए हुए हैं। और हम पहले भी कहते हैं कि भाई किसी भी एग्रीकल्चर एग्जाम की आप तैयारी करो तो ना बेसिक से एडवांस लेवल तक सारा पढ़ लो, ठीक है। बेसिक पेपर आएगा तो बहुत अच्छी बात है, टफ आएगा तो वो हमारे लिए अच्छा है, बाकी लोगों के लिए अच्छा नहीं है जिन लोगों ने सही से पढ़ाई नहीं करी है, तो आपके लिए ये एक प्लस पॉइंट हो सकता है। तभी देखो हर सब्जेक्ट, जैसे अब आप किसी एग्रीकल्चर एग्जाम को देना चाहते हो, I B P S F O को देना चाहते हो, तो ना एक बार एग्रीकल्चर मान लो अभी से आप तैयारी स्टार्ट करते हो तो एग्रीकल्चर को बड़े अच्छे से पढ़ना स्टार्ट कर दो, प्री को भी पढ़ना स्टार्ट कर दो और एग्रीकल्चर को अपने आप को आठ नौ महीने तक एकदम बंद करके रखो कि भाई हमें कहीं की हवा ना लग जाए। हवा लगने का मतलब समझ रहे हो? <laughs> तो बंद करके रखो और तैयारी सही से करो। तो आ, मैं ये मानता हूँ कि एग्रीकल्चर अगर एक बार तैयार हो जाती है तो फिर सर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इसमें, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है, कोई भी पेपर कैसा भी हो। Next one is the seed rate of berseem. Berseem की सीड रेट बतानी है आपको, सीड रेट ऑफ बरसीम बताओ। सीड रेट ऑफ बरसीम तो दस से पंद्रह किलोग्राम ऑप्शन था, पंद्रह से बीस किलोग्राम था, पच्चीस से तीस किलोग्राम ऑप्शन था और तीस से पैंतीस किलोग्राम। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है, एवरेज जो होती है वो होती है पच्चीस से तीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। <coughs> कितना हो जाएगा? पच्चीस से तीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, इतनी सीड रेट होती है। हम्म बीओ के लिए पेड बैच वाला नोट्स पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल हो सकता है। कृष्ण आ, कृष्णा, अगर आपने देखो पेड क्लासेस ली हैं तभी आपको वो पीडीएफ मिलेगा जो क्लासेस पेड वाले स्टूडेंट्स को प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है, या जो पेड क्लास में क्लासेस चलती हैं उसकी पीडीएफ। बाईटी की पीडीएफ आपको मिल सकती है, जैसे अभी हम मान लो कोई सेशन करा रहे हैं यूट्यूब पे तो उसकी आपको मिल सकती है, उसकी पॉसिबल है लेकिन इसकी पॉसिबल नहीं है, ठीक है, नहीं तो पेड वाले हमको खदेड़ लेंगे <laughs> है ना, खदेड़ना जानते हो। <laughs> इसके बाद दिया what is contingent crop planning, ये ड्राईलैंड एग्रीकल्चर से क्वेश्चन रिलेटेड है, ये बिना पीपीटी वाली क्लास में हमने करवाया हुआ है, ये बिना पीपीटी वाली क्लास में करवाया हुआ है। अगर आपको यकीन ना हो तो आप चैप्टर उठा के देख सकते हो, ठीक है। हाँ, जिसमें हमने चैप्टर का नाम बता देते हैं आपको, contingent planning of contingent planning है ना, इन ड्राईलैंड एरियाज, इस तरह का क्रॉप टाइटल हो, सॉरी वीडियो का टाइटल होगा, आप लोग देख सकते हो। हाँ चलिए, तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, change in normal crop planning to meet weather abnormalities. तो देखिए crop plan, normal crop planning की मतलब प्लान बी समझ लो इसको। मान लो मेन क्रॉप जो है वो हम मान लो वेदर कंडीशन की वजह से या एबनॉर्मल वेदर कंडीशन की वजह से हम वो क्रॉप नहीं ग्रो कर सकते, उसकी जगह हम दूसरी क्रॉप को ग्रो करेंगे, यही क्या कहलाता है, कंटिजेंट क्रॉप प्लानिंग कहलाता है। तो जिन लोगों ने बिना पीपीटी वाली क्लास ली होगी तो ये क्वेश्चन उनके लिए आसान लग रहे होंगे। ये थोड़ा सा मान सकते हैं कि ये आपके लिए जो थोड़ा बहुत थोड़ा कम पड़े होते हैं उनके लिए हो सकता था ये हो ना, ना हो पाए। हाँ चलिए, <clears throat> इसके बाद अगला क्वेश्चन है, who among the following is known as father of agronomy. ये तो बेसिक है, ये तो पता ही होगा आप लोगों को, Peter de Crescenzi. Peter de Crescenzi को क्या कहा जाता है, फादर ऑफ एग्रोनॉमी कहा जाता है। ये तो बेसिक है, ठीक है, ये तो अब बेसिक है। हम्म चलिए, <coughs> किंग ऑफ सीरियल वीट को कहते हैं, वीट वीट। अंकिश, एग्जाम होने से पहले रात में पहले ही सारे सीट्स, अरे नहीं, ये सब दिमाग में लेके ना चलो, ये सब लेके चल के तैयारी मत किया करो, ना ही इस पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जाम दिया करो, ठीक है। ये आपके लिए जितना आप ऐसा करोगे उतना ही आपके दिमाग को ये डैमेज करेगा और हम कहेंगे कि निगेटिविटी को आपके दिमाग में भरेगा। तो इस तरह के स्टेटमेंट जो है वो या अपने दिमाग में ही ना लाया करो, ठीक है। हाँ, जब तक हमें कोई पूरी बात पता नहीं होती हम कुछ कह नहीं सकते हैं इस बारे में, ठीक है। चलिए, इसके बाद क्या दिया है, द इसमें बताना है the soil which require frequent irrigation with low depth of water per irrigation. तो बताना है आपको ये, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, मतलब कि मृदा मृदा जिसमें कम सिंचाई वाली बारंबार सिंचाई की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो जनरली सैंडी सॉइल है ये, इसका उत्तर क्या हो जाएगा, सैंडी सॉइल। इसी में हमें बार बार सिंचाई करनी पड़ती है, इसी में बार बार सिंचाई हमें करनी पड़ती है, ठीक है। चलिए, तो इक्कीस का जो आ, सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, करेक्ट। तो सैंडी किसी ने लगाया भी है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो, which of the following is not a method of measurement of soil moisture. बताइए किस मेथड से सॉइल मॉइस्चर को मेजर नहीं करते हैं। पहला ऑप्शन है आपका टेंसियोमीटर, दूसरा है लाइसीमीटर, ग्रेविमेट्रिक एंड विद्युत आ, आपका ये भी आ, ये तो हमने चलो उसमें पेड क्लासेस में करवाया है, ये इलेक्ट्रिकल असिस्टेंट मेथड। हाँ हाँ देखो एक अंकित शब्द में एक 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 बहुत इंपॉर्टेंट बात बताते हैं, अपने भेजे में ये बहुत अच्छे से डाल लेना। एक स्टेटमेंट देखो, अगर आप यूपी से हैं, ठीक है, यूपी से तो खैर नहीं होंगे, ठीक है ठीक है। अब देखो एक चीज सुन लो, यूपी में यूपी में क्या ओवरऑल इंडिया में एक एग्जाम होता है इफ्को, इफ्को और क्रिबिको। एक्चुअली जब हम हम पढ़ाई कर रहे थे तो उस समय यही यही इफ्को और क्रिबको में क्या चलता था कि भाई नहीं नहीं इसमें पढ़ने वाले स्टूडेंट्स का नहीं होता है, बाकी सबका हो जाता है जो लोग इस तरह के हैं, ठीक है। सिंपल बताते हैं आपको। और सर हमने अपनी आंखों से देखा है कि हमारे वो सारे साथियों का हुआ है जो लोग पढ़ते थे अच्छे से, जिन लोगों ने पढ़ाई करी है उन सबका सिलेक्शन हुआ है। ऐसा कुछ नहीं होता है। हमारे सीनियर भी हमसे यही कहते थे और हमारे साथ में आसपास यही बातें होती थी कि नहीं भाई इसमें जो है आपका जुगाड़ चलता है, जबकि ऐसा नहीं है सर, ऐसा नहीं है। अगर आप सही से पढ़ाई करते हो, क्लियर, हाँ चलिए, तो इसका जो करेक्ट उत्तर है वो क्या हो जाएगा, लाइसीमीटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, लाइसीमीटर। लाइसीमीटर का जो यूज है वो वेपो ट्रांसपिरेशन में करते हैं, ये हमने बताया भी था आपको, ये बिना पीपीटी वाली क्लास में करवाया है वेपो ट्रांसपिरेशन। और वेपो ट्रांसपिरेशन किसके द्वारा मेजर करते हैं, लाइसीमीटर। बाकी टेंसियोमीटर से soil moisture tension, gravimetric method भी सॉइल मॉइस्चर टेंशन में यूज होता है, इंक्लूडिंग इलेक्ट्रिकल असिस्टेंट मेथड भी। क्लियर है, चलिए हो जाएगा। तो ये दिमाग में ये निगेटिविटी मत रखा करो और जो लोग इस तरह की बात करते हैं उनसे थोड़ा सा दूर रहा करो, क्लियर, चाहे वो सीनियर हो चाहे कोई हो, जितना आपके लिए उतना ही फायदेमंद है ये। Next one is the porosity of clay soil usually ranges from the from percentage. चिकनी मिट्टी में सरंध्रता सामान्यतः कितने प्रतिशत तक विस्तारित होती है? तो ये लगभग 40 से 60, एक्चुअली हमने जब लिखाई होगी तो 50 से 60 लिखाई होगी, ठीक है, तो ये उसी में मैच कर रहा है, तो 40 से 60 जो है वो सही उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 40 से 60, क्लियर। चलिए इसके बाद आ जाता है आपका quarter time rule. Quarter time rule जो है वो किससे एसोसिएटेड है? क्वार्टर टाइम रूल जो है वो किससे एसोसिएटेड है? मतलब कि वाटर फिल होने का, फरो में वाटर फिल होने का ये टाइम होता है क्वार्टर टाइम रूल, ठीक है। तो ये किसमें यूज होता है, किससे एसोसिएटेड है? Border irrigation, check basin irrigation, furrow irrigation या स्प्रिंकलर इरिगेशन। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, सॉरी डी नहीं, डी नहीं, डी नहीं, फरो इरिगेशन। क्या हो जाएगा, फरो इरिगेशन, फरो इरिगेशन। तो कूड़ सिंचाई जो है इसका सही उत्तर था। हाँ हम्म हम्म चलिए ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा आपका, सी हो जाएगा। नेक्स्ट वन is, इसके बाद दिया है mole drain drains are used in, mole नाली ड्रेन, ड्रेनेज का एक टाइप है हम कह सकते हैं मोल ड्रेनेज जिसको कहते हैं। ये जो है आपका किसमें यूज किया जाता है, तो मोल ड्रेनेज का यूज करते हैं, इसमें मोल प्लाऊ का यूज करते हैं जनरली, जो सब सरफेस में वाटर रिटेन होता है उसको निकालने के लिए, जो हम एक्सेसिव वाटर को रिमूव करने के लिए हम मोल ड्रेनेज का यूज करते हैं। और मोल ड्रेनेज सुटेबल होता है हैवी सॉइल के लिए। किसके लिए? हैवी सॉइल के लिए। ये जो आपकी भारी मृदाएं होती हैं उनके लिए सुटेबल होता है। Is that clear? समझ में आ गई बात? तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, हैवी सॉइल हो जाएगा। नेक्स्ट वन is, इसके बाद जो क्वेश्चन है वो क्या है, C G S W M A का पूरा नाम क्या है बताना है आपको, बताओ क्या हो जाएगा। <coughs> क्या दिया है इसमें, Chhattisgarh state watershed management agency. तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, Chhattisgarh state water watershed management agency, इसका जो पूरा नाम है ये ये हो जाएगा। क्लियर? हाँ। और हाँ भाई, जो हिंदी माध्यम के स्टूडेंट हैं, जो लोग अपनी प्रिपरेशन हिंदी माध्यम से करना चाहते हैं, स्पेशली IBPS AFO, या आप IBPS AFO के लिए या किसी भी एग्रीकल्चर एग्जाम के लिए आप लोग अगर सिलेबस पढ़ना चाहते हो, एग्रीकल्चर पढ़ना चाहते हो, तो हम लोग लेके आए हैं आपके लिए कंप्लीट हिंदी वाला बैच। हिंदी उसमें टोटल जो क्लासेस चलेंगी आपकी एग्रीकल्चर की वो सारी हिंदी में होंगी। अगर IBPS AFO के लिए करना चाहते हैं तो प्री प्लस मेंस दोनों का इसका अवेलेबल है आप आपके आ, मतलब हमारे चैनल पे, या हम कहेंगे हमारे अड्डा 247 के ऑफिशियल ऐप पे ये कोर्सेस अवेलेबल हैं। अगर आप इनरोल करना चाहते हो तो अभी कर सकते हो। इसकी क्लासेस जो है वो तेरह से स्टार्ट, तेरह चौदह से स्टार्ट हो जाएंगी। क्लियर? हाँ, टोटल जो क्वेश्चन है वो सौ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, चलिए अगला क्वेश्चन है। देखो, एक हजार ton of tomato was produced in four hectare land utilising twenty thousand metre cube of water. Water crop water use efficiency बताना है, तो वाई अपान ई टी होता है इसका। तो इसकी क्रॉप वाटर यूज एफिशिएंसी आप लोग कैलकुलेट कर लेना, हम फार्मूला आपको बता देंगे। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर है वो 50 kg per hectare पर mm हो जाएगा, 50 kg per hectare पर mm। ठीक है, इसका निकालने का फार्मूला क्या है, Y upon E T, Y upon E T. E T की जगह आप वाटर रिक्वायरमेंट कर सकते हो। यील्ड कितनी है, यील्ड जो है वो आप देख सकते हो हंड्रेड टन दी हुई है और फोर हेक्टेयर है, फोर हेक्टेयर है। तो इससे क्या है, आपको पर हेक्टेयर का मिल जाएगा, उससे चार से मल्टीप्लाई करना, बाकी आपको ये ये वैल्यू मिल जाएगी। क्लियर, ये वैल्यू जो है वो आपको आसानी से मिल जाएगी। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। ठीक है, हम्म सर आप एक प्रॉमिस करो कि बिहार BAO का एग्जाम नहीं देंगे। अरे एग्री इंडियन हम क्यों एग्जाम देंगे भाई, what do you mean, तुमको क्या लग रहा है, हैं?
क्यों अभिषेक, क्या नाम है? एग्री इंडियन, तुम कौन हो भाई? चलिए अगला क्वेश्चन है, the value of surface resistant for reference surface as for reference surface as defined under FAO Food and Agriculture Organization methodologies. बोलिए क्या होगा? एफएओ विधियों के अंतर्गत परिभाषित संदर्भित सतह के लिए प्रतिरोधक मान होता है। बताइए 70 सेकंड पर मीटर या 70 मीटर पर सेकंड या 70 सेंटी सेकंड पर पर, पर सेंटीमीटर या 70 सेंटीमीटर पर सेकंड। बोलिए सही उत्तर इसका क्या होगा? सही उत्तर जो है वो क्या हो जाएगा इसका? 70 सेकंड पर मीटर, ये होता है 70 सेकंड पर मीटर। हाँ दीपक चौरसिया, यूपी में कौन कौन सी वैकेंसी आती हैं? देखो एक यूपी ट्रिपल एस सी AGT आती है, कैन सुपरवाइजर आती है, ये आती है, ठीक है। आप लोग एसटीए दे सकते हो, सीनियर टीए जिसको कहते हैं, डीएचओ दे सकते हो, काफ़ी सारे चांसेस हैं, है ना। हाँ आईबीपीएस एफओ तो हर जगह ही दे सकते हो, वो तो कोई भी दे सकता है। <laughs> Next one is which is rainy cloud, nimbostratus, cumulonimbus या सिर, सिरस या सिरो स्टेटस। इसमें थोड़ा सा आपकी कह सकते हैं कंफ्यूजन है, इन लोगों ने जो आंसर किया है वो आपका किया है निम्बो स्टेटस। क्या किया है? निम्बो स्टेटस। तो करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा? निम्बो स्टेटस, निम्बो स्टेटस, ठीक है। तो करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा? ठीक है, जितने निम्बस वाले निम्बो जिनके नाम के आगे लगा होता है वही सारे आपके कह सकते हैं रेन बियरिंग होते हैं, रेन बियरिंग क्लाउड होते हैं, ठीक है। एक स्टूडेंट हमें भेजा भी था कि सर कुमुलोनिम्बस होगा, है ना, तो मैंने कहा भाई देख लेते हैं, ठीक है। आंसर सही जो है यही है। चलिए <coughs> नेक्स्ट वन is, इसके बाद दिया which green house gas is linked with rice crop. Rice crop से कौन सी ग्रीन हाउस गैस संबंधित है? That is methane. Methane methane जो है वो राइस फील्ड से रिलीज होती है, ये बात तो आपको पता ही है, है ना, ये बात तो आपको पता ही होगा। क्लियर? चलिए ये बहुत इजी था, मीथेन, ठीक है। मेथेनोबैक्टीरिया इन्वॉल्व होते हैं इसमें मेथेन गैस के प्रोडक्शन में, methanobacteria. Next one is wind vane का यूज किया जाता है विंड डायरेक्शन को मेजर करने में, करेक्ट है ये सी। विंड डायरेक्शन एनीमोमीटर दिया होता तो विंड स्पीड इसका सही उत्तर हो जाता, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसके बाद दिया the process of seed drying is very important to maintain its, मतलब कि सी बीज को सुखाने की प्रक्रिया बहुत ही महत्वपूर्ण है ताकि इसमें बनी रहे वायबिलिटी और विगर, प्रोटीन कंटेंट बना रहे, ऑयल कंटेंट बना रहे या केमिकल कंपोजिशन बना रहे। भला बताइए सही उत्तर क्या होगा? तो जो वायबिलिटी और विगरनेस है ये बनी रहे, ठीक है। अगर मॉइस्चर ज़्यादा या बहुत कम कर देंगे हम, ज़्यादा होगा तो डिजीज़ का इन्फेक्शन बढ़ेगा, अगर बहुत कम कर देंगे तो वायबिलिटी लॉस लॉस हो जाएगी किसकी, सीड की। तो हम ऑप्टिमम मॉइस्चर जो है इसलिए रखते हैं, एक मेंटेन रखते हैं, मतलब कि एक ऑप्टिमम मॉइस्चर तक इसलिए सुखाते हैं जिससे कि उसकी वायबिलिटी बनी रहे कि अगले सीजन में ये जर्मिनेट हो सके। नेक्स्ट वन is अगला क्वेश्चन, हाँ, अगला क्वेश्चन है photo respiration is high in, तो सबसे ज्यादा फोटो रेस्पिरेशन होती है सी थ्री प्लांट की, सिंपल याद रखनी है। तो सी थ्री कौन सा है? बाकी ये तो भाई ये तो सी फोर है, सी फोर, ठीक है, ये कैम प्लांट है, ये है सी थ्री, तो राइस जो है वो करेक्ट उत्तर हो जाएगा, धान, धान जो है वो सही उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? धान। समझ में आ रही है बात, क्लियर है? चलिए नेक्स्ट, इसके बाद दिया है आपका Kranz type of anatomy found in, Kranz शारीरिक शारीरिकी पाई जाती है, क्रेंज एनाटॉमी किसमें पाई जाती है? सनफ्लावर, सोयाबीन, स्वर्गम या स्पिनच। तो देखो सी फोर प्लांट में पाई जाती है, तो ये एग्जाम्पल है उसका, तो करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा? स्वर्गम, जिसे कहते हैं ज्वार, जिसे क्या कहते हैं? ज्वार कहते हैं। तो इसका जो सही उत्तर है वो ये वाला ऑप्शन हो जाएगा, यानी ज्वार हो जाएगा, स्वर्गम जिसको कहा जाता है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद the centre of cyclone is a calm area, ठीक है, it is called the it is called the dash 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 of the storm. तो uh, जो आपका सेंटर है, साइक्लोन का सेंटर जो है, काम एरिया क्या कहलाता है, ये बताना है आपको। बताओ भाई, ये तो इजी है, ये तो इजी है, ये तो इजी है। उसको क्या कहते हैं? नेत्र कहते हैं, आई कहते हैं। क्या कहते हैं? आई या नेत्र। जो सेंटर वाला पोर्शन है, जो काम रहता है, ये क्या कहलाता है? आई या नेत्र कहलाता है। तो जो करेक्ट उत्तर था इसका वो क्या था? सी था। ठीक है, चलिए आप देखो थोड़ा सा अच्छे से पढ़ाई करके इसमें मैक्सिमम स्कोर कर सकते थे। आप थोड़ी सी पढ़ाई करके जो है इस एग्जाम में, इस पेपर में मैक्सिमम स्कोर कर सकते थे। आपके पास एक अपॉर्चुनिटी थी, आपके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी थी। ठीक है, चलिए अगला question, how many Calvin cycle are needed to produce one molecule of glucose. Glucose के एक अणु बनने, अणु के निर्माण के लिए कितने कैल्विन चक्र की आवश्यकता होती है? एक की, तीन की, छह की या नौ की? तो इसका जो करेक्ट उत्तर है वो क्या हो जाएगा? आ, इसका जो करेक्ट उत्तर है वो क्या हो जाएगा? छः। तो छः कहेंगे कि छः, हाँ छः कैल्विन साइकिल की रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, चलिए सर, एग्रोनॉमी के लिए बेस्ट एमसीक्यू एमसीक्यू बैच कौन सा है? आपका अर्जुन है या कोई और है जिसमें फुल टॉपिक कवर किया जाए एग्रोनॉमी का? एमसीक्यू बैच, एमसीक्यू बैच क्या होता है? एमसीक्यू बैच वाईटी पे मिलेगा, जो कि बारह बजे, बारह बजे वाईटी पे। अब अर्जुन नाम से नहीं आएगा, यूट्यूब पे आएगा, अब अर्जुन नाम से नहीं आएगा, सेशन सिर्फ एग्रोनॉमी और सॉइल साइंस के नाम से आएगा, जिसमें टॉपिक वाइज हम स्टार्ट करेंगे, यानी कल से एग्रोनॉमी एंड सॉइल साइंस, जिसमें हम टॉपिक वाइज स्टार्ट करेंगे कल से। तो कल का जो टॉपिक है वो डीएलए रहेगा, ड्राई लैंड एग्रीकल्चर रहेगा। क्लियर? मंडे का जो टॉपिक है वो ड्राई लैंड एग्रीकल्चर रहेगा। क्लियर? हाँ, दीपक चौरसिया कह रहे हैं सर हम जेआरएफ की तैयारी कर रहे हैं और तुम वैकेंसी पूछ रहे हो यूपी में, है क्या बीच में छोड़ने का इरादा है क्या? Next one is which of the following is a biotic factor. निम्नलिखित में से कौन सा एक जैविक कारक है, ये बताना है आपको, जैविक कारक कौन सा है। तो नेचुरल एनिमीज, बाकी तो एबायोटिक फैक्टर है, लाइट, मॉइस्चर, टेम्परेचर, तो ये तो बिल्कुल नहीं होंगे। तो करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा? नेचुरल एनिमीज, प्राकृतिक शत्रु। हाँ <coughs> Next one is <coughs> sorry, the science with which deals with the study of insect and environment is called. बताइए इसमें किस साइंस के किस साइंस के अंतर्गत हम इंसेक्ट की स्टडी करते हैं और इसके एनवायरनमेंट की स्टडी करते हैं? Insect ecology, insect physiology, insect microbiology और इंसेक्ट एम्ब्रियोलॉजी। बोलिए करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा? इंसेक्ट इकोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? इंसेक्ट इकोलॉजी। तो इसका जो सही उत्तर है वो ये है। नेक्स्ट वन is, अगला question, scientific name of tobacco caterpillar. ये तो पता ही होगा आप लोगों को, ये तो पता ही होगा। Scientific name of tobacco caterpillar Spodoptera litura, Spodoptera litura जो है वो इसका सही उत्तर है, ठीक है। ये हम्म स्पोडोप्टेरा लिटूरा। चलिए, आपका भाई पूछ रहा था, ठीक है, हमने एक सेशन लिया है, आ, किस सब्जेक्ट से करना चाहते हो भाई तैयारी? एग्रोनॉमी से करना चाहते हो तो भाई एग्रोनॉमी के लिए हम गाइड कर सकते हैं, बाकी सब्जेक्ट के लिए गाइड नहीं कर सकते हैं, ठीक है। Next one is where National Centre for Integrated Pest Management located. तो ये बताना है आपको कि इसमें जो है, इसमें जो है National Centre for Integrated Pest Management कहाँ पर स्थित है? ये कोलकाता में स्थित है या बेंगलुरु में या मुंबई में या न्यू दिल्ली? तो इसका जो उत्तर है वो क्या हो जाएगा? न्यू दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर है ये? न्यू दिल्ली। ये भाई साहब ने थोड़ा सा गलत लगा दिया है, बेंगलुरु लगा दिया है, बट कोई दिक्कत नहीं है। Next one is which of the following is the damaging stage of insect pest fall army worm. निम्नलिखित में से कीट फॉल आर्मी वर्म के हानिकारक अवस्था कौन सी है? बताइए सही उत्तर क्या था? नहीं तो हम तो बताएंगे ही, हम तो बताएंगे। तो लार्वा, बिल्कुल करेक्ट। तो क्या हो जाएगा? लार्वा जो है, लार्वा जिसे हिंदी में कहते हैं इल्ली, क्या कहते हैं? इल्ली। और प्यूपा को कहते हैं शंकी और <laughs> एडल्ट को कहते हैं वयस्क। देखो इसकी हिंदी थोड़ी सी टफ होती है, याद रखना, ठीक है। हाँ बिल्कुल ऐसे ही टाइप के आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं, कोई बड़ी बात थोड़ी है, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, है ना, कोई बड़ी बात नहीं है। Uh, इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है, control of insect pest by use of ento entomopathogenic bacteria, fungi, virus, protozoa is known as. अगर हम देखिए इंसेक्ट uh, किसको, इंसेक्ट को कंट्रोल uh, करते हैं, ठीक है, इंसेक्ट पेस्ट को कंट्रोल करते हैं किसके द्वारा? जीवाणु, कवक, विषाणु के द्वारा। तो ये आ, किसके अंतर्गत आएगा आपका? जीव, कल्चरल कंट्रोल, मैकेनिकल, केमिकल, तो ये तीनों नहीं होंगे, ये तीनों नहीं होंगे। करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा? माइक्रोबियल कंट्रोल कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा? माइक्रोबियल कंट्रोल कहलाएगा। हाँ, अभिषेक गौतम कह रहे हैं कि सर आप ये देखो, हमने क्या कहा था कि अभी एग्जाम तो लगा नहीं है आपका DSSSB का, हम बहुत जल्दी प्रोवाइड कर देंगे, काहे परेशान हो, क्यों इतने उतावले हो, ठीक है। तभी तो हम किसी चीज़ का कोई जल्दी वादा नहीं करते हैं, है ना। मुझे पता है कि तुम लोगों को पेशेंस नहीं रहेगा, है ना। प्रोवाइड कर देंगे, बहुत जल्दी प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है, बन जाएगी वैसे ही प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है, काम चल रहा है अभी उस पर।
इसके बाद which of the following is the egg laying site of pigeon pea pod fly, जिसे जिसका साइंटिफिक नेम है मेलानोग्रोमाइजा ऑब ऑब्ट्यूसा, बताइए। हम्म ठीक है, बताइए निम्नलिखित में से कौन सा अरहर की फली मक्खी, अरहर की फली मक्खी मेलानोग्रोमाइजा ऑब्ट्यूसा का अंडा देने वाला स्थान, ये एग लेइंग कहाँ पे करता है, ये बताना है आपको। तो ये एग लेइंग करता है कहाँ पर, फलियों के अंदर, कहाँ पर, फलियों के अंदर। तो जिसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी। क्लियर। चलिए नेक्स्ट वन is, इसके बाद <coughs> ग्राम पॉड बोरर हल्के हल्कोबर्पा अर्मीजेरा का ऑर्डर क्या है, तो इसका लेपिडोप्टेरा, ये तो पता ही होगा आप लोगों को सभी को, ठीक है, तो बेसिक क्वेश्चन है। Next one is which of the following group of plant nutrients termed as structural element. ये बहुत इजी है, ये बताओ आप लोग किस प्लांट न्यूट्रिएंट के ग्रुप को हम स्ट्रक्चरल एलिमेंट कहते हैं, स्ट्रक्चरल एलिमेंट बताओ। तो स्ट्रक्चरल एलिमेंट जो बेसिक एलिमेंट जो बेसिक फ्रेमवर्क बनाते हैं, that is C H O, carbon hydrogen और ऑक्सीजन, जिसे नॉन मिनरल न्यूट्रिएंट कंसीडर किया जाता है। क्लियर। हाँ हाँ सर, ये पीडीएफ अपने ग्रुप में नहीं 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 पेड पेड स्टूडेंट के लिए है ये, ओनली फॉर पेड स्टूडेंट। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है which of the following is most recently recognised element is an essential plant nutrient. निम्नलिखित में से कौन सा तत्व तो सबसे आ, सबसे रिसेंटली मतलब सबसे अभी खोजा गया है ये, तो ये तो पता ही होगा आपको, निकल है। नाइनटीन एटी सेवन में इसको एसेंशियल की कैटेगरी में जोड़ा गया है पीएफ ब्राउन के द्वारा। किसके द्वारा, पीएफ ब्राउन। चलिए नेक्स्ट वन is, इसके बाद दिया है a soil having EC more than four deci siemens per metre, ESP more than fifteen centimetre, pH जो है वो मोर देन 8.5 होता है। तो बताइए कौन सी सॉइल है ये, सैलाइन सैलाइन सॉइल है, सोडिक सॉइल है, सैलाइन सोडिक सॉइल है या एसिडिक सॉइल है? बोलिए करेक्ट आंसर क्या होगा। हम्म तो यहाँ पर जो करेक्ट उत्तर है, यहाँ पर देखो थोड़ा सा हम बताएंगे आपको, सैलाइन सोडिक सॉइल है। क्या है, सैलाइन सोडिक। यहाँ पर सोडिक सॉइल कब होता, सोडिक सॉइल की ईसी जो है वो कम होती है, ठीक है। सोडिक सॉइल तो इसलिए नहीं होगा, सैलाइन सॉइल इसलिए नहीं होगा क्योंकि ईएसपी इसकी ज़्यादा नहीं होती, ना ही पीएच ज़्यादा होता है, तो यहाँ पर सैलाइन सोडिक सॉइल होगा। बेसिकली देखा जाए तो पीएच सैलाइन सोडिक का कम होता है, लेकिन कहीं कहीं आपको ज़्यादा मिलेगा, तो यहाँ पर हम यही कंसिडर करेंगे। चलिए हाँ, तो पेड में हो बहुत बढ़िया, तो आपको मिल जाएगा, ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए हम्म चलिए next, gypsum is used as amendment to reclaim which of the following soil. तो जिप्सम का यूज भाई सोडिक सॉइल को रिक्लेम करने के लिए किया जाता है, सोडिक सॉइल को या जैसे अल्कली सॉइल के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट वन is, अब आपको बताना है phosphorus fixing will be more in which of the following soil. बताइए फास्फोरस फिक्सिंग कैपेसिटी जो है वो किसकी सॉइल की ज़्यादा होती है, फास्फोरस का फिक्सेशन किस में ज़्यादा होता है, ये बताना है आपको। फटाफट से आंसर करो, बताओ।
ठीक है, तो क्या हो जाएगा? सैंडी लोम सॉइल। नहीं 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 नहीं, सैंडी लोम कैसे हो जाएगा? क्ले की ज़्यादा होती है, क्ले जहाँ पर क्ले ज़्यादा होगा वहाँ पर, तो सैंडी लोम नहीं, या भाई साहब ने सैंडी लोम लगा दिया तो ये नहीं होगा। ठीक है, मृतिका मृदा। Next one is which of the following is an lightest textured class of soil. Light textured soil जो है वो कौन सी है इसमें बताओ फटाफट से। लाइट टेक्सचर्ड सॉइल कौन सी है? तो लाइट टेक्सचर्ड सॉइल तो पता ही होगा आपको। पहला ऑप्शन दिया है सैंडी लोम, लोमी सैंड, बताओ फटाफट से आंसर करो। ठीक है, इसमें देखो जो सही उत्तर किया गया है वो सैंडी लोम किया गया है। वैसे देखा जाए तो लोमी सैंड होता है सबसे ज़्यादा होती है, देखो लाइट सैंडी, फिर होती है लोमी सैंड, ठीक है, लोमी सैंड, और इसके बाद जो सॉइल है वो सैंडी लोम होती है। ये ऑर्डर है, ठीक है। तो ये लाइटेस्ट, सबसे लाइटेस्ट ये है, फिर ये, फिर इसके इससे थोड़ा कम ये है, फिर इससे कम ये है। तो यहाँ पर देखा जाता तो लोमी सैंड करेक्ट था, लेकिन इन लोगों ने भाई साहब ने ये वाला सही किया सैंडी लोम, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर जो है जिन लोगों ने सैंडी लोम लगाया होगा उनका सही होगा। Next one is unit mass of oven dry soil per unit volume of soil termed as that is bulk density. ये क्या कहलाती है? बल्क डेंसिटी कहलाती है। नेक्स्ट वन is अगला question, according to soil texture classification what soil are divided, how many soil orders. बताइए सॉइल टेक्सचर क्लासिफिकेशन कितने में, वर्ल्ड सॉइल को कितने टेक्सचर्स में डिवाइड किया गया है? वर्ल्ड सॉइल को, विश्व की मृदा को कितने टेक्सचर्ड में डिवाइड किया गया है? बताओ फटाफट से बताओ। ठीक है, तो वो ट्वेल्व हैं, ट्वेल्व ऑर्डर हैं, आपको पता होगा। आगामी हाउस एक ट्रिक है जिसके द्वारा आप जो है uh, याद कर सकते हो। ठीक है, चलिए डिफरेंट ऑर्डर्स। अगला क्वेश्चन देखो क्या दिया है। अगला क्वेश्चन दिया है estimation of heterosis over the superior parent. ये क्या कहलाएगा? हेट्रो बेल्टोसिस कहलाएगा, बेल्टियोसिस, हेट्रो बेल्टियोसिस जो है वो इसका सही उत्तर है। ठीक है, हेट्रो बेल्टियोसिस। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, in maize chromosome number is twenty, then endosperm में क्रोमोसोम कितने होंगे, ये बताना है आपको। इंडोस्पर्म में कितने होंगे? इंडोस्पर्म में क्या होता है, थ्री एन होता है, तो एन जो है दस होंगे और थ्री एन बराबर कितने हो जाएंगे, तीस हो जाएंगे। थ्री एन बराबर कितने हो जाएंगे, तीस हो जाएंगे। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा आपका, ये वाला आंसर हो जाएगा <coughs> तीस। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, न्यूक्लियर सीड जो है वो रिक्वायर्ड किसके लिए रिक्वायर्ड होता है, किस सीड के प्रोडक्शन के लिए रिक्वायर्ड होता है, that is breeder seed. तो ब्रीडर सीड हम किसके द्वारा बनाते हैं, न्यूक्लियर सीड के बना, द्वारा बनाते हैं। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, सी। नेक्स्ट वन is, इसमें क्या दिया है, ये जो आपका दिया है when two white flower, when two white flower variety of pea were cross together resulted red flower plant in F one generation. F one generation में हमें रेड फ्लावर मिलता है जब हम दो वाइट फ्लावर वीट की जो सॉरी पी की वैरायटी को क्रॉस करते हैं वाइट फ्लावर वाली, तो उसमें जो है हमें रिजल्ट क्या मिलता है, white flower in F one, F one generation. F F two में एफ टू में क्या होता है, रेड और वाइट दोनों मिलते, दोनों का जो रेशियो है वो नाइन टू सेवन रहता है। तो जीनोटाइप पेरेंट्स क्या होंगे, इसके पेरेंट्स का जीनोटाइप क्या होगा ये बताना है आपको।
ठीक है, तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ए ए ए कैपिटल रहेगा इसमें, A A capital B B और ए ए बी बी, ये जो है वो सही उत्तर था इसका। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। हाँ, अगला क्वेश्चन है A B R R R lines are concerned with, बताइए क्या होगा, या इसमें ए बी आर लाइन जो है वो किसके किस किस में यूज होती हैं, हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन में यूज होती है। किसमें होती है, हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन में होती है। चलिए next one is a black skin girl married with white skinned boy, the all children will be medium brown skin but produce segregation, uh, the segregation in F two generation will be, F two generation में सेग्रीगेशन क्या होगा ये बताना है आपको। इसमें कहा गया है, इसमें कहा गया है कि कोई ब्लैक स्किन गर्ल है जो मैरिड uh, शादी करती है किससे, वाइट स्किन बॉय से। ठीक है, तो जो इसमें जो आपके जितने भी बच्चे हैं वो कैसे होते हैं, मीडियम ब्राउन स्किन के होते हैं। तो segregation in F two generation में, एफ टू जनरेशन में सेग्रीगेशन क्या होगा ये बताना है आपको। तो क्या हो जाएगा, एक, ये ये वाला डी ऑप्शन सही था, एक चार छः चार एक, ये डी। चलिए ठीक है, चलिए next one is A B C D A B C and D, DNA shows coiling coiling, बताइए तो क्या शो करते हैं, ये राइट हैंडेड शो करते हैं। क्या वो शो करते हैं, ये राइट हैंडेड शो करते हैं। ठीक है, तो इसका जो आ, सही उत्तर है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा आपका ये। ठीक है, चलिए आप लोग एक काम करना, जितने भी जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग के क्वेश्चंस हैं वो आप प्रतिभा मैम से, जिनकी क्लास होती है छः बजे, नहीं नहीं पाँच बजे या छः छः बजे, छः बजे होती है, उनसे पूछ लेना, वो अच्छे से समझा देंगे आपको। ठीक है, ये जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग का पार्ट है, है ना, हम आप तक सिर्फ आंसर पहुंचा सकते हैं इसका। चलिए next one is when a purine is replaced by another purine और पिरिमिडीन, ठीक है, is replaced by another pyrimidine, तो ये क्या कहलाता है आपका, ये क्या कहलाता है, अगर एक प्यूरिन जो है वो दूसरे प्यूरिन के द्वारा रिप्लेस हो रही है और एक पिरिमिडीन दूसरे पिरिमिडीन के द्वारा रिप्लेस हो रही है, तो ये क्या कहलाता है आपका, ट्रांजिशन म्यूटेशन कहलाता है। क्या कहलाता है, ट्रांजिशन म्यूटेशन कहलाता है। तो इसका जो करेक्ट उत्तर है वो क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। Next one is the art of public speaking is popularly known as, तो ये तो रेओटिक कहलाता है, है ना, रेओटिक, रियो uh, हाँ रेटोरिक, ठीक है, रेटोरिक, ठीक है, रेटोरिक होगा इसका सही उत्तर, यानी कि सी। जैसे हिंदी में कहते हैं क्या, आ, हिंदी में कहते हैं वक्र पटुता <laughs> हिंदी थोड़ी सी। इसके बाद the key element in a non formal education, non formal education का की एलिमेंट क्या है बताइए।
तो क्या हो जाएगा? लर्नर, ठीक है। नॉन फॉर्मल एजुकेशन का जो की एलिमेंट है वो लर्नर कहलाएगा। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, फटाफट से कर लेते हैं खत्म। The word empathy was first use in 1920 by an American scientist. तो ये किसने यूज किया था ये बताना है आपको। तो इसमें जो पहला उत्तर है वो वही सही है, ईबी है ना, टिचनर है ना, ये जो है ये ये आ, हाँ टी आ, हाँ ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Next one is term contact contract farming emerge during which programme. जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग शब्द है ये किस प्रोग्राम के ड्यूरिंग जो है वो इमर्ज हुआ था, किस uh, किस प्रोग्राम के दौरान ये उभरा था? तो जब टी एंड we start किया गया था, T and V training and visit programme, तब ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की बात जो है वो यहीं से स्टार्ट हुई थी। नेक्स्ट वन is, इसके बाद दिया है, क्या दिया है, measure of goodness और desirability is also known as, किसको अच्छाई या वांछनीय रूप से भी जाना जाता है? बताइए, लॉ, टैबूज, रिचुअल्स या वैल्यूज। बोलिए सही उत्तर क्या होगा? ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? वैल्यूज। ये क्या कहलाती है आपकी? वैल्यूज कहलाती है, मूल्य कहलाते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। इसके बाद क्या दिया है, organised extension service started in India with the launching of programme. बताइए, व्यवस्थित प्रसार सेवाओं की शुरुआत भारत में इस कार्यक्रम के साथ शुरुआत शुरुआत हुई, तो किसके साथ शुरुआत हुई थी बताओ, फटाफट से आंसर करो आप लोग। हाँ, तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा? सीडीपी। क्या हो जाएगा? सीडीपी, जिसको कहते हैं कम्युनिटी डेवलप डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिस जिसकी शुरुआत जो है वो आपकी हुई थी उन्नीस सौ बावन में। उन्नीस सौ बावन या चौवन है, देख लेना आप लोग एक बार इसके ईयर को, ठीक है, मुझे याद नहीं है। चलिए इसके बाद क्या दिया है, why had given in a six fold classification of social class in a study of New England town. तो ये किसने दिया था आपका, जो six fold classification of social class है, ये किसने दिया था? वार्नर एंड एसोसिएट ने दिया था, वार्नर एंड जिसे लुंट कहते हैं। ठीक है, चलिए next one is state of unpleasant psychological tension is known as mental disorder, conflict या कॉग्निटिव डिसोनेंस या बिहेवियरल डिस्कम्फर्ट। बोलिए सही उत्तर क्या होगा? ठीक है, तो ये तो पता ही होगा आप लोगों को, कॉग्निटिव डिसोनेंस कहलाता है। ये क्या कहलाता है? कॉग्निटिव डिसोनेंस कहलाता है। Is that clear हो जाएगा? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग।
अगला क्वेश्चन क्या दिया है, the budget line must be, budget line must be, यानी कि जो बजट लाइन है, बजट रेखा होनी चाहिए, बजट रेखा कैसी होनी चाहिए ये बताना है आपको इसमें। तो बजट रेखा जो है वो अधिमान वक्र के स्पर, स्पर्शवर्ती होनी चाहिए, tangent to the indifference curve. तो इसका जो सही उत्तर था वो क्या था, ए था। इसका जो सही उत्तर था <coughs> वो क्या था, A. Next one is both MMP and APP, MPP sorry MPP and APP curve intersect each other at, कहां पर इंटरसेक्ट करते हैं ये बताइए, beginning of first stage, end of first stage, end of second stage या मिड ऑफ फर्स्ट स्टेज। बोलिए करेक्ट उत्तर क्या होगा, एंड ऑफ फर्स्ट स्टेज। तो इसका जो करेक्ट उत्तर है वो क्या हो जाएगा, एंड ऑफ फर्स्ट स्टेज। तो यहां पर फर्स्ट स्टेज की एंड में जो है वो आपके एमपीपी और एपीपी जो है वो इंटर इंटरसेक्ट करते हैं, ठीक है। जब आप इसका ग्राफ पढ़ोगे तो आपको अच्छे से ये समझ में आ जाएगा। Next one in the production function Y बराबर एफ एक्स वन, जिसमें एक्स वन का मतलब क्या होता है ये बताना है आपको, X I sorry X I का मतलब क्या होता है बताओ। तो इसका का मतलब होता है इनपुट, आई का मतलब है इनपुट, <coughs> क्या हो जाएगा input. Next one is the term land include, land का मतलब क्या होता है, जो आपका लैंड टर्म है इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है all all the materials that nature provides to the man for free. तो लैंड का यहाँ पर मतलब है जो नेचर ने मैन को प्रोवाइड किया, जितनी भी फ्री थिंग्स हैं वो सारी, वो सारा मटेरियल जो नेचर ने प्रोवाइड किया है फ्री, जिसमें आपके लैंड, वाटर, एयर, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। Next one is a situation which demand so no response to change price as described as, ऐसी स्थिति जिसमें कीमत में बदलाव बदलाव पर मांग में कोई प्रतिक्रिया नहीं दिखती है, तो ये तो पता ही होगा perfectly inelastic demand, perfectly inelastic demand कहलाती है। नेक्स्ट नेक्स्ट इसके बाद a curve which connects the least cost combination at various level of output, ये क्या कहलाएगा आपका, तो ये जो है एक वक्र जो आउटपुट के विभिन्न स्तरों को न्यूनतम लागत के संयोजन को जोड़ता है, ये आपका क्या कहलाता है आपका, ये एक्सपेंशन, ये पहला ऑप्शन क्या दिया है एक्सपेंशन पाथ, जिसे विस्तार पथ कहते हैं, तो ये जो है वो इसका सही उत्तर है, विस्तार पथ, ठीक है। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन है economics in what economics, who gave the definition of economics, economics is the what economics. हाँ क्या दिया, इकोनॉमिस्ट, सॉरी इकोनॉमिस्ट, अर्थ अर्थशास्त्र वही है जो अर्थशास्त्री करते हैं, मतलब कि ये किसने डेफिनेशन दी है ये बताना है आपको, फटाफट से आंसर करो आप लोग, ठीक है। तो ये जो जैकब बिनर ने दी है, ये जैकब बिनर, जैकब बिनर जो है, ठीक है, हाँ इन्होंने दी है, ये इकोनॉमिस्ट, इन्होंने ये डेफिनेशन दी हुई है। Next one is for calculating the minimum support price which cost are considered, बताइए मिनिमम जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है इसकी गणना के लिए किन लागतों पर विचार किया जाता है, कॉस्ट ए वन पे किया जाता है या कॉस्ट ए टू पे किया जाता है, cost A two plus F L पे किया जाता है या cost B two plus F L पे किया जाता है। बोलिए सही उत्तर क्या होगा, सही उत्तर जो है वो क्या हो जाएगा? Cost A two plus F L. क्या हो जाएगा? Cost A two plus F L. तो ये जो है इसका सही उत्तर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, इसके बाद दिया water use efficiency is maximum in which system of irrigation. बताइए किस होती है? तो ड्रिप सिस्टम की होती है एट्टी टू नाइन्टी परसेंट, कभी कभी एबव नाइन्टी नाइन्टी परसेंट होती है। Next one is kinnow mandarin is a cross between, तो किंग गुणे बिल्लो लीफ, ये किसका क्रॉस है? किंग गुणे बिल्लो लीफ का है। ये आपका हॉर्टिकल्चर का क्वेश्चन है, ये तो पता ही होगा आप लोगों को, ये आकाश सर आपको कई बार रट्टा लगवाए होंगे, किंग गुणे बिल्लो लीफ, एच बी फ्रॉस्ट है ना, एच बी फ्रॉस्ट के द्वारा ये डेवलप किया गया था, ये तो पता ही होगा आप लोगों को। Next one is C map कहाँ पर स्थित है? सी मैप बताना है आपको, तो सी मैप तो पता ही होगा, सी मैप कहाँ पर स्थित है? लखनऊ उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर है? Lucknow Uttar Pradesh. Next one is Pusa Nanna is an improvement variety of following. Pusa Nanna जो है वो क्या है, uh, किसकी वैरायटी है? आपकी पपाया की, अल्ट्रा ड्वार्फ वैरायटी है, बहुत छोटी वैरायटी है, ट्राई हाइब्रिड क्रॉस का उदाहरण है, ये भी पता होगा आप लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट वन is next, इसके बाद दिया है germination of a seed while it still remain attached with the parent source, मतलब कि बीज का अंकुरण होना क्या कहा जाता है जब पैतृक पदार्थ के सोर्स से ही जुड़ा है, मतलब कि पेरेंट से ही जुड़ा हो तब भी उसमें क्या हो जाता है, जर्मिनेशन हो जाता है। तो इस तरह के जर्मिनेशन को हम लोग क्या कहते हैं, ये तो पता ही होगा, ये प्रतिभा मैम ने आपको पढ़ाया होगा। ये क्या कहलाता है आपका? बीबी पेरी कहलाता है। क्या कहलाता है? बीबी पेरी। तो हंड्रेड परसेंट मैं ये मान के चलता हूँ हंड्रेड परसेंट ये पढ़ाया होगा, क्योंकि सीड वही पढ़ाती है तो ये सीड का पार्ट है। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन सीपीसीआरआई कहां पर स्थित है, ये बताना है आपको, ये तो इजी है। सीपीसीआरआई कहां पर स्थित है? केरला। कहां पर स्थित है? केरला में स्थित है, ठीक है। Next one, olericulture is related to with with the following branch of horticulture. Olericulture किससे? वेजिटेबल से ही है, सिंपल सी बात है, पोमोलॉजी फ्रूट से होती है। ओलरीकल्चर जो है वेजिटेबल्स का, इस वेजिटेबल्स की स्टडी जो है वो क्या कहलाती है? ओलरीकल्चर कहलाती है। हॉर्टिकल्चर का क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। इसके बाद प्रोटेंड्री, प्रोटेंड्री जो है क्या दिया, सॉरी सॉरी हाँ <laughs> प्रोटेंड्री नहीं है, प्रोट्रे है। क्या है, ऐसी गलती देखो तुम लोगों से भी होती है एग्जाम में, है ना, तो यही गलती नहीं करनी होती है। तो प्रोट्रे जो है वो किससे संबंधित है ये बताना है आपको, किससे संबंधित है? ये नर्सरी से संबंधित है। किससे? नर्सरी से। तो करेक्ट उत्तर यहां पर क्या हो जाएगा? नर्सरी। प्रोट्रे जो है वो किससे संबंधित है? नर्सरी से। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या दिया है। अगला question, which one is the most stable kind of kind of RNA found in cell. बताइए कोशिका में पाया जाने वाला आरएनए सबसे स्थिर प्रकार का होता है कौन सा, ये बताना है आपको। H N R N A, M R N A या आर आर एन ए या टी आर एन ए, बोलिए। तो क्या हो जाएगा? आर आर एन ए. सबसे स्टेबल जो सेल में होता है वो आपका आर आर एन ए होता है। कौन सा? R R N A. Next one is which of the following is a non reducing sugar. आपको ये बताना है आपको Non reducing sugar का एग्जाम्पल कौन सा है? Non reducing example, non reducing sugar, non reducing sugar, बोलिए नॉन रिड्यूसिंग शुगर का एग्जाम्पल क्या है? ये आपका डिहाइड्रो एसीटोन हो गया, है ना, एराइथ्रोलोज हो गया, ग्लूकोज हो गया, सुक्रोज, ये है नॉन रिड्यूसिंग, बाकी रिड्यूसिंग है। नॉन रिड्यूसिंग पूछा है ना, तो ये सुक्रोज वाला जो उत्तर है वो सही हो जाएगा आपका। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो क्या दिया है। अगला क्वेश्चन दिया है enzyme that does not content protein, बताइए कंटेंट प्रोटीन, इसमें आपको बताना है कि कौन सा एंजाइम है जिसमें प्रोटीन नहीं पाई जाती है, जिसमें प्रोटीन नहीं पाई जाती है। इस तरह के एग्जाम में क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं और कोई अगर एग्जाम देने वाले हो तो ये भैया याद रखना। तो क्या हो जाएगा, राइबो एंजाइम है। क्या है? राइबो एंजाइम, इसमें प्रोटीन नहीं पाई जाती है, ribo enzyme. Next one is which one is amino acid having only one genetic code, बताइए इसमें किस कौन सा अमीनो एसिड है जिसका एक ही जेनेटिक कोड है, ये बताना है आपको। बताओ, फिनाइल एलानाइन है, प्रोलीन है, आइसोल्यूसिन है या ट्रिप्टोफैन है। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है या सही उत्तर किया गया है वो क्या है, ट्रिप्टोफैन। तो ट्रिप्टोफैन एक ऐसा अमीनो एसिड है जिसमें सिर्फ एक ही जेनेटिक कोड होता है, जिसमें सिर्फ एक ही जेनेटिक कोड होता है। ये थोड़े से फैक्ट हैं जो आपको याद रखने हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखो क्या है, which of the following disease caused by deficiency of niacin. ये तो बता ही दोगे आप लोग, ये तो बता ही दोगे, ये तो ये भाई नियासिन की डेफिशिएंसी से क्या होता है, पेलाग्रा हो जाता है। क्या हो जाता है? पेलाग्रा हो जाता है, ठीक है। तो यहां पर जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा आपका, पेलाग्रा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, substitution of purine base with the pyrimidine. ये देखो ये उल्टा है ट्रांजिशन, जैसे हमने अभी बताया था, एक ट्रांजिशन बताया था आपको, है ना। ये बताओ अब बस, ये तो बता ही दोगे, ठीक है। तो देखो अभी हमने क्या बताया था, एक प्यूरिन दूसरे प्यूरिन के द्वारा रिप्लेस हो रही है, ये ट्रांजिशन है। तो अगर इसमें ये दिया हो कि एक प्यूरिन का सब्स्टिट्यूशन किसके द्वारा दूसरी किसी दूसरे दूसरे उस रहा है यानी पिरिमिडीन से हो रहा है, तो ये क्या कहलाएगा आपका, ट्रांसवर्जन कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ट्रांसवर्जन कहलाएगा, जिससे कहते हैं विस्मोत्परिवर्तन, विस्मोत्परिवर्तन, ठीक है। थोड़ी हिंदी कठिन है भैया। Next, which of the which of these uh, which of these is a secondary metabolite, वो uh, uh, हाँ वोलाइट, मेटाबोलाइट, ठीक है, बताना है द्वितीय उपापचय, बोलिए। <coughs> ये तो सही है, डी क्या हो जाएगा, स्टेरॉइड है। क्या है? Steroid. Next, अगला, इसके बाद दिया है haemophilic man marry with a homozygous woman who is not haemophilic, what the possibility that their child may be have haemophilia. कहा गया है कि हीमोफीलिया से ग्रसित पुरुष एक समयुग्मक महिला से महिला जो हीमोफिलिक नहीं है, मतलब जिसमें वो महिला में हीमोफिलिक नहीं है, से शादी करता है तो क्या संभावना रहती है कि बच्चे में क्या हीमोफीलिया हो सकता है? कि बताओ, 100% हो सकता है, 75%, 50% या 25%? बोलिए सही उत्तर क्या होगा? तो कितना हो जाएगा? 50% चांस है, 50% चांस है कि उसमें हीमोफीलिया हो सकता है। चलिए नेक्स्ट, अगला है most commonly practised method for vegetable drying in India. Bharatvarsh में सब्जियों के शुष्कीकरण की सामान्य तकनीक कौन सी है, ये बताना है आपको। ठीक है, तो ये तो सही है, सभी सभी को पता है, सौर विकिरण, सौर शुष्कीकरण, सौर सॉरी सॉरी विकिरण नहीं, सौर शुष्कीकरण, ड्राइंग, सोलर ड्राइंग। ठीक है, धूप में सुखा लेते हैं, हम क्या कर लेते हैं, धूप में वेजिटेबल्स को सुखा लेते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन दिया था क्या, the main criteria on the basis of spiral separator the separates of grain roundness. ठीक है, स्पाइरल सेपरेटर के द्वारा अनाज के दानों को अलग करने का मुख्य आधार उनकी आ, क्या होता है? राउंडनेस होती है, वेट के अनुसार हम करते हैं सेपरेट, या कलर के अनुसार करते हैं, या किसके अनुसार करते हैं? बोलिए। इसमें ये स्पाइरल सेपरेटर दिया है स्पेशली, ठीक है, तो राउंडनेस, ठीक, करेक्ट। तो यहाँ पर जो सही, सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा? राउंडनेस हो जाएगा, गोलाई के आधार पर इसमें सेपरेट करते हैं। Next one is instrument use to measuring discharge, discharge V notch, rectangular weir या पार्सल फ्लूम। बोलिए सही उत्तर क्या होगा? तो ये तो सही है, ये तो आपका इजी क्वेश्चन है। ये क्या हो जाएगा? ऑल ऑफ the above हो जाएगा। वी नॉच, रेक्टेंगुलर वियर या पार्सल फ्लूम, इन सभी का यूज करते हैं जल के बहाव को मापने के लिए। किसके? जल के बहाव को मापने के लिए। Next one is length of Gunter's chain. Gunter's chain की लेंथ क्या होती है ये बताना है आपको। गंटर्स चेन की लेंथ कितनी होती है? तो 66 फीट होती है। कितनी होती है? 66 फीट होती है। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा आपका? A, sorry B B B. इसके बाद अगला क्वेश्चन है the best method of micro irrigation area having high wind speed and water scarcity. तो बताइए हाई विंड स्पीड और जहां पर वाटर की कमी होती है वहां पर बेस्ट मेथड क्या है माइक्रो इरिगेशन का, बताइए। तो कुछ लोगों ने इसमें स्प्रिंकलर लगाया होगा, ठीक है, जबकि स्प्रिंकलर इसका जो सही उत्तर है वो नहीं है, क्योंकि sprinkler high wind speed area में हम अवॉइड करते हैं। तो सबसे सही जो है वो क्या हो जाएगा? ड्रिप सिंचाई होगा, जैसे टपक सिंचाई या बूंद बूंद सिंचाई हम कहते हैं। Next one is appropriate mechanical measures to controlling soil erosion in area having तीन से दस परसेंट स्लोप। बताइए।
ठीक है, तो यहाँ पर देखो थोड़ा सा आ, हम कहेंगे कि इसमें क्वेश्चंस को बंडिंग इसमें सही किया गया, ऑफिशियल जो आंसर की है उसमें बंडिंग सही किया है, जबकि बंडिंग जो है वो आपकी इन जनरल सिक्स परसेंट या एट परसेंट स्लोप तक ही काम करती है, इसके बाद बंडिंग करने का कोई सेंस नहीं है। यहाँ पर अगर हम देखें थर्टी तीन से दस परसेंट स्लोप में हम मेनली करेंगे टेरेसिंग, जिसमें आता है आपका जिंक टेरेस। क्या आता है? Zinc terrace. तो जितना ज़्यादा स्लोप होगा उतना ही ज़्यादा हम टेरेसिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखो किया गया है बंडिंग। अब मेरे अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो टेरेसिंग इसका सही उत्तर होना चाहिए था, ठीक है, लेकिन जिन लोगों ने बंडिंग किया है उनका सही हो जाएगा, ठीक है, जिन लोगों ने हमारी तरह दिमाग लगा लिया उनका गलत हो सकता है। <laughs> Next one is sheet erosion is followed by, sheet erosion जो है बताना है परत अपरदन की अगली कड़ी रिल एरोजन। तो ये तो पता ही है, ये तो पता ही होगा सभी लोगों को, 99, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? रिल एरोजन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रिल एरोजन। तो सीट एरोजन के बाद रिल एरोजन होता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, ये तो ये भी इजी है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, अगला एंड लास्ट क्वेश्चन है, क्या दिया है आपका unit measurement of flowing water, water cumec means. Cumec का मतलब क्या होता है? क्यूमेक का मतलब होता है मीटर क्यूब पर सेकंड। एक सेकंड में कितने मीटर क्यूब वाटर डिस्चार्ज हो रहा है, तो क्यूमेक मीटर पर सेकंड, और एक क्यूमेक मीटर पर सेकंड बराबर होता है एक हज़ार लीटर पर सेकंड। अगर यहाँ पर क्यूसेक दिया होता तो क्यूसेक से भी हम वाटर के डिस्चार्ज को, डिस्चार्ज का पता लगाते हैं, किस रेट से डिस्चार्ज हो रहा है, किस रेट से फ्लो कर रहा है, तो उसको हम cubic feet per metre, cubic feet per second में लेते हैं, ठीक है, ठीक है। तो ये आपका हो गया क्वेश्चन, ये आपका टोटल पेपर है। इसको आप लोग सेशन को लाइक भी कर सकते हैं अगर आप ने ये पूरा देखा हो, ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं है, ठीक है। चलिए, और जो लोग नए हैं, नए स्टूडेंट हैं, वो लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर देंगे और जुड़े रहिए हमारे साथ। और एक चीज़ और, हाँ देखो, हमने जैसे पहले में कुछ हमने बातें कही थी आप लोगों से कि भाई कि एग्ज़ाम, अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, किसी भी एग्रीकल्चर एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करना चाहते हो, तो भाई आपके पास एक ही चांस है, क्या मतलब कि एक ही ऑप्शन है, चांस नहीं, एक ही ऑप्शन है, अच्छे से पढ़ाई, सही से सारे एग्रीकल्चर के कोर्सेज को आप लोग पढ़ लो, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपको हर सब्जेक्ट का आइडिया लग जाएगा कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, कहाँ कहाँ से नहीं बन सकते हैं। चलिए, तो आज के सेशन को यहीं ख़त्म करते हैं। बाकी वो स्टूडेंट जो लोग I B P S F O की तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, तो I B P S F O का जो बैच है हिंदी और English medium, English medium means bilingual batch, ये स्टार्ट हो चुका है। अगर आप एनरोल करना चाहते हैं तो गूगल पे टाइप करना है अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन, फर्स्ट वेबसाइट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको पेज दिखेगा, या आप सीधे सीधे मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेंगे अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन का। जैसे ही डाउनलोड कर लोगे तो आपको पहला पेज ऐसे दिखेगा, देन ऑल कोर्सेज पे जाएंगे, गवर्नमेंट गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर एग्रीकल्चर कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे।
यहाँ पर दिया होगा I B I B P S F O S O F O, तो ये बैचेस दिए हुए हैं उसके, हिंदी माध्यम का दिया है और इंग्लिश बाईलिंगुअल दिया है प्री प्लस मेंस, और ये भी प्री प्लस मेंस है। अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हो, बाईलिंगुअल बैच लेना चाहते हो तो सिंपली इस बैच पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये तेईस फरवरी से स्टार्ट हो रहा है और एक स्टार्ट हो चुका है। अगर आप जो स्टार्ट हो चुका है, जिस जिसकी क्लासेस अभी आपको मिल जाएंगी, सत्ताईस जनवरी से स्टार्ट हो चुका है, तो उस बैच पे क्लिक कर देंगे या टाइम ये और सारी चीज़ें लिखी होंगी। अगर आपको एनरोल करना है तो क्या करना है, सिंपली बाई नाउ पे क्लिक करना है और डिस्काउंट कोड यूज़ करना है Y eight two six A. Y eight two six apply कर देंगे तो ये फोर फाइव डबल नाइन में ये बैच आपको मिल जाएगा विद डिस्काउंट के साथ। तैंतालीस सौ का मिल जाएगा यूज़ कॉइन करने के बाद। ऑप्शन रहता है ऐप में, कुछ कॉइन भी मिलते हैं आपको। डिस्काउंट कोड याद रखेंगे एनरोल करने के लिए वाई एट टू सिक्स ए। किसी भी एग्रीकल्चर एग्जाम में अगर आपको एनरोल करना है तो इस डिस्काउंट कोड से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए आज का सेशन ये खत्म करते हैं। थैंक यू और सभी को, ऑल द बेस्ट, ठीक है। जिन लोगों ने भी chhattisgarh RAEO का एग्जाम दिया है, ठीक है, और रिजल्ट का वेट करो, रिजल्ट का वेट करो, बस रिजल्ट आपका अच्छा ही आएगा, ठीक है। उसके लिए ऑल द बेस्ट आप लोगों को। और नेगेटिव बिल्कुल नहीं होना है कि सर हमारे तो साठ ही सही है, हमारे सत्तर ही सही है, भाई सब सबका यही हाल होगा, ठीक है। तो एवरेज जो है अब रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा। चलिए थैंक यू, मिलते हैं फिर।